Hello everyone, welcome to recipes basket. आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ क्रीमी और थिक shrikhand की रेसिपी। और इस रेसिपी में मैं ऐड करने वाली हूँ एक ऐसा इंग्रेडिएंट जिससे shrikhand एकदम थिक बनेगा, बिल्कुल हलवाई स्टाइल। तो रेसिपी एंड तक ज़रूर देखें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। shrikhand बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है सौ ग्राम चक्का। अब इसमें डालें सत्तर ग्राम पिसी हुई चीनी और इसे अच्छे से मिक्स कर लें। अब इसमें डालें एक टेबलस्पून मिल्क पाउडर। जी हाँ, मिल्क पाउडर से ही shrikhand एकदम थिक बनेगा। अब इसमें डालें एक टीस्पून मिल्क मसाला, एक चौथाई टीस्पून इलायची पाउडर। इलायची से shrikhand में बहुत बढ़िया फ्लेवर आएगा। अब यहाँ पे मैं ऐड कर रही हूँ एक चुटकी केसर येलो फूड कलर। अगर आपको फूड कलर नहीं डालना है तो ना डालें। अब इसमें डालें एक चुटकी जायफल का पाउडर। जायफल को आप घिस के डालें। अब एक हैंड ब्लेंडर से या विस्क से shrikhand को अच्छे से फेंट लें। इलेक्ट्रिक बीटर से ये अच्छे से और जल्दी से बीट होता है, लेकिन यदि आपके पास इलेक्ट्रिक बीटर ना हो तो आप स्टील के विस्क का भी यूज़ कर सकते हैं। अब इसमें डालें थोड़ा दूध में भिगोया हुआ केसर। केसर को आप दो टीस्पून दूध में भिगोए और यूज़ करें। इससे shrikhand में अच्छा फ्लेवर भी आएगा और कलर भी। अब shrikhand को एक बोल में निकाल लें और ऊपर से चॉप किए हुए बादाम डालें और इसे अब हम एक घंटे के लिए फ्रिज में सेट करने के लिए रख देंगे। एक घंटे बाद हमारा shrikhand सेट होके रेडी है। इसे आप पूरी के साथ सर्व करें। तो ये रेसिपी आप ज़रूर ट्राई करें। मैं मिलती हूँ आपको अगले रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।